बहुत बहुत स्वागत तक मेरे इस चैनल पर दोस्तों तो प्रेगनेंसी में ज़्यादा भूख लगना या कम भूख लगना कई महिलाओं को प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा भूख लगती है वो हर एक एक गंटे या दो-दो गंटे पर वो कुछ न कुछ खाते रहती है वही कई महिलाओं को भूख कम लगती है उनको खाने का बिलकुल भी मन नहीं होता है cravings कम होती है इसके पिछे बहुत सारे लोग बहुत सारी बाते करते हैं ऐसे कुछ जो symbols होते हैं symptoms होते हैं उसे कुछ indication होता है कि गर्भवती महिला को क्या होने वाला है देखी कई बड़ महिलाओं को भूख जादा इसलिए भी लगती है क्योंकि ये hormones changes का भी कारण एक होता है कि pregnancy में कई ऐसे hormones से जो changes होते हैं दूसरा करण ये होता है भूख जादा लगने का क्योंकि वो stress free है बिल्कुल वो जादा stress नहीं लेती है काफी healthy life जीती है और अपने diet पर जादा धियान देती है उनको पता है कि उनको अभी nutrition की जरूरत है इस वज़े से क्या-क्या चीज़े उनके लिए फायदे मन्द होगी वो हर एक time table बना लेती है और वो समय अनुसार खाती है जिससे कि उनके पेट में gas acidity की problem नहीं होती है और समय पे खाने से मतलब हर चीज अच्छा होता है gas नहीं बनता है पेट करक नहीं होता है constipation की problem नहीं होती है इस वज़े से उनका जो भूख का timing है वो बिल्कुल accurate है और उस वज़े से उनको भूख अच्छे से लगती है हर 2-2 गंटे या 3-3 गंटे पे वो जरूर से जरूर कुछ न कुछ खाती है तो ये काफी अच्छा होता है pregnancy में से baby की growth और development भी अच्छी होती है इसका कोई और इशारा नहीं है कि आप ये समझ लो की जादा भूख लग रही है तो इसका मतलब कुछ और इशारा है बिल्कुल भी नहीं और दूसरी बात रहा कि कम भूख लगना अब कई महिलां को कम भूख इसलिए भी लगती है काफी stressful रहती है वो जादा खाने पिने पे ध्यान नहीं देती है और नहीं वो समय पर खाती है तो इस वज़े से भूख नहीं लगती है दूसरा है हर्मोनल चेंजिस के कायन भी कि उन पर ये effect पर रहा है कि उनकी भूख नहीं लगने की परिशानी बढ़ गई है ये सारा कुछ होड़ा है समय पर नहीं खाने की वज़े से भी भूख खतम हो जाती है इसलिए जब भी आप pregnant हो तो समय पर खाईए और जितना हो सके अच्छे vitamins अच्छे जितना supplements के साथ आप diet भी सही लोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा तो I hope आपको वीडियो समझ में आया हो कि इसके कोई इशारे नहीं होता है ये hormonal change होता है और आपके diet पे काफी असर होता है कि आपका diet कैसा है आपका diet अच्छा होगा तो भूख भी वैसे ही लगेगा diet अच्छी नहीं होगी तो भूख ज़्यादा नहीं लगेगी और timing भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है कि आप किस तरीके से खाते हो और कुछ ऐसी बाते नहीं है कि अगर आपने pregnancy में सुनी है I hope आपको ये वीडियो पसंद आयो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लैक चैनल को सब्सक्राइब और कॉमेंट करके बताना धन्या